ये समर, ये धूप, ये बढ़ती हुई गर्मी, ऐसे में भी हमें स्कूल कॉलेजेस में जाना होता है, अपने काम पे जाना होता है, टाइम नहीं मिल रहा होता है, फिर भी तफरी करनी होती है, गर्लफ्रेंड को घुमाने जाना होता है और उसमें भी टाइम निकाल के नेताओं की रैलीज में जाना होता है। ऐसे मुश्किल माहौल में भी अपनी स्किन बहुत कुछ झेल रही होती है। धूल, मिट्टी, धूप, डर्ट, पोल्यूशन, बढ़ती बेरोजगारी, बढ़ते पेट्रोल डीजल के दाम, बढ़ती महंगाई, बढ़ता भ्रष्टाचार, बढ़ती पॉपुलेशन, बढ़ती इकोनॉमी, गिरती हुई इकोनॉमी। हाँ, थोड़ा ज्यादा हुआ, लेकिन ये बात तो सच है कि हम लोग स्किन को लेके कितने कॉन्शियस है। आज अपन इस वीडियो में अपनी स्किन की हेल्थ को लेके, अपनी स्किन की हाइजीन को लेके किस तरीके से आत्मनिर्भर बन सकते हैं, इसके ऊपर है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी तक सब्सक्राइब करना
इसके बाद घंटी बजाना।
और घंटी बजाने के बाद ऑल नोटिफिकेशंस को भी ऑन करना।
तो करना। परेशान हो गए हम लोग ढाई साल से।
पानी अपनी हेल्थ को रिजुविनेट करता है। अपनी स्किन को एक्सफोलिएट करने के लिए face wash से ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है पानी। पर अपनी स्किन को क्लीन करने के लिए पानी का सही इस्तेमाल कैसे करना होता है बहुत से लोगों को पता ही नहीं है, क्योंकि अमेज़न पे परचेस करते वक्त लोगों का सारा ध्यान सारा ध्यान सिर्फ face wash पे होता है। भाई सबसे best face wash बताओ यार। सबसे पहले अपनी स्किन को रिलैक्स करो पानी से, स्पा ट्रीटमेंट दो, let the skin breathe. मुंह पे पानी छिड़को, ढेर सारा पानी, लेकिन रुको, ठंडे पानी से आपको सूदिंग फील मिलता है, आराम मिलता है, लेकिन ठंडा पानी आपकी स्किन के पोर्स की साइज कम कर देता है। स्किन पे पोर्स यानी कि छोटे-छोटे छेद होना बहुत जरूरी है, तभी स्किन में वेंटिलेशन बना रहता है। इसीलिए हमें याद रखना है, face wash से पहले ठंडा पानी मुंह पे नहीं मारना है, हमें गुनगुना पानी इस्तेमाल करना है ताकि अपनी स्किन के पोर्स ओपन रह सके। उन ओपन पोर्स को हम अच्छे से डीप क्लीन कर पाए डिटर्जेंट से। अब डिटर्जेंट बोले तो क्या, सर्फ एक्सेल।
कुछ भी।
डिटर्जेंट बोले तो ऐसे केमिकल्स जो सफाई में काम में आता है। जब बात स्किन को लेके आती है तब हमें डिटर्जेंट सिलेक्शन पे बड़ी बारीकी से ध्यान देना पड़ता है। स्किन के ओपन पोर्स को क्लीन करने के लिए मार्केट में सेंसिबल डिटर्जेंट्स अवेलेबल है, उन्हें face wash बोलते हैं। मैं जानबूझ के डिटर्जेंट ये वर्ड यूज कर रहा हूं क्योंकि आजकल मार्केट में ट्रेंड आया है केमिकल फ्री face wash. हाँ, कई कंपनीज क्लेम करते हैं कि हमारा face wash एकदम नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना हुआ है, पर वस्तुस्थिति यह है कि मार्केट में ऐसे एक भी face wash अवेलेबल नहीं है जिसमें केमिकल ना हो। हर face wash में एक ना एक केमिकल तो जरूर होता है, फिर चाहे वो पतंजलि का face wash ही क्यों ना हो जो आयुर्वेदिक face wash होता है।
अब ये शब्दों का खेल है अर्णव भाई, आप तो मीडिया में हो, सारी चीजें समझते हो।
इसलिए हमें केमिकल फ्री इस टैग को ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देना है। एक आइडियल face wash सिलेक्ट करते वक्त हमें अपनी स्किन का टाइप सबसे पहले पता होना बहुत जरूरी है। अपनी फेस की स्किन क्या सेंसिटिव है, क्या ऑयली है, क्या ड्राई है या मिक्स किस्म की है, और अकॉर्डिंगली हमें एक्टिव इंग्रेडिएंट्स पे ध्यान देना है किसी भी face wash के। अगर अपनी स्किन पे बहुत ज्यादा ऑयल जमा होता है, बहुत pimples आते हैं और pimples जाने के बाद भी बहुत बड़े-बड़े गड्ढे पीछे छोड़ जाते हैं, तो ऐसे में हमें बीटा हाइड्रोक्सी एसिड्स की जरूरत होती है। इस ग्रुप का सबसे पॉपुलर एसिड है सैलिसिलिक एसिड। आपको ये कई face wash और कई सोप्स में मिल जाएगा। सैलिसिलिक एसिड ये अपनी स्किन के लिए एक बेस्ट केमिकल एक्सफोलिएटर तो है ही, ये डीप पोर्स में एकदम डीपली जाके स्किन को क्लींस तो करता ही है, लेकिन pimples के वजह से जो रेडनेस आती है, जो स्किन को इन्फ्लेमेशन हुआ रहता है, उस इन्फ्लेमेशन को भी ये सैलिसिलिक एसिड शांत करता है। जिस face wash में सैलिसिलिक एसिड होता है, आप नोटिस करोगे उसे यूज करने के बाद कुछ दिनों बाद pimples का प्रॉब्लम ड्रामेटिकली कम हो जाता है। न्यूट्रोजेना का face wash जिसमें सैलिसिलिक एसिड है वो मैंने पर्सनली यूज किया, सही में ये बहुत अच्छा काम कर गया। पर जिनकी स्किन ड्राई होती है उनमें ये ऑयल सोल्यूबल face wash जिनमें सैलिसिलिक एसिड होता है वो काम नहीं करते, उल्टा नुकसान करते, स्किन के लिए हार्ड साबित होते हैं। स्किन के ऊपर के जो नेसेसरी ऑयल, जो नेसेसरी मॉइस्चर होता है उसे भी धो धो के निकाल देते हैं, स्किन को डिहाइड्रेट कर देते हैं, एकदम रूखा सूखा। ऐसे में हमें ड्राई स्किन के लिए ऑयल सोल्यूबल क्लींजर्स नहीं बल्कि उनके बजाय हमें माइल्ड वाटर सोल्यूबल क्लींजर्स की जरूरत होती है। ए एच ए यानी कि अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड्स का ग्रुप, उनमें कई सारे ऑर्गेनिक सोर्सेस होते हैं, जैसे शुगर केन से निकलने वाला ग्लाइकोलिक एसिड हो, मिल्क से निकलने वाला लैक्टिक एसिड, या फिर सिट्रस फ्रूट से निकलने वाला सिट्रिक एसिड। हाँ, ये ब्लैकहेड्स को धोने में भी काम में आते हैं। जॉय ने तो ऐसी फ्रूट फ्लेवर की face wash की रेंज बना रखी है, lemon, papaya, pomegranate, apple, green apple. यार face wash या फ्लेवर्ड कॉन्डम
कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का ये।
नहीं, मतलब इंग्रेडिएंट्स पता होना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन हमें उससे ज्यादा इंपॉर्टेंस देना होता है कि कौन सा face wash अपनी स्किन को प्रैक्टिकली सूट करता है। तो कौन सा face wash हमें सूट करेगा ये समझने के लिए दो मेथड्स है। एक तो डॉक्टर के पास जाओ, स्किन स्पेशलिस्ट, डर्मेटोलॉजिस्ट, वो हमें हेल्प करेगा अपनी स्किन टाइप को समझने के लिए और एक आइडियल face wash चूज करने के लिए। या फिर ट्रायल एंड एरर मेथड, यानी कि मार्केट से अलग अलग face wash खरीदो, उन्हें इस्तेमाल करो, आपको समझ में आ जाएगा। अगर आपको trial and error method follow करना है तो मार्केट में कुछ बेस्ट ऑप्शन है face wash के, जैसे कि मैंने बताया न्यूट्रोजेना और जॉय सीरीज। लेकिन इसके अलावा ग्लोबस का pimple clear face wash with glycolic and salicylic acid, skin craft का face wash for dry skin, Simple का kind to skin refreshing facial wash, Himalaya का moisturising aloe vera face wash, Glycolite का skin rejuvenating and lightening face wash, the Derma company का three percent A H A B H A foaming face wash, Cetaphil का जेंटल स्किन क्लींजर, निविया का woman face wash for dry skin, Wow skin science का brightening vitamin C foaming face wash. इतनी बड़ी लिस्ट मैंने इसलिए नहीं बताई कि बस सेल्समैन बन के प्रोडक्ट बेचना है, नहीं, मार्केट में यार कंपटीशन ही इतना तगड़ा है और ये कंपटीशन जरूरी भी है ताकि हमें बेहतर से बेहतर बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट्स मिले। और एक सच्चाई ये भी है कि सारे के सारे प्रोडक्ट्स मैंने यूज नहीं किए, लेकिन जो प्रोडक्ट्स मुझे ऑन पेपर जिनके इंग्रेडिएंट्स वाकई में सेंसिबल मुझे लग रहे हैं थियोरेटिकली, जैसे कि ये सिंपल का kind to skin refreshing face wash जो कि पेटा सर्टिफाइड है, या फिर वाव स्किन साइंस का ये face wash जिसमें कोकामिडो प्रोपाइल बीटेन है जो कि ग्लोबली वर्ल्ड वाइड एक्सेप्टेड, मतलब इंटरनेशनली वेल टेस्टेड, ऐसा जबरदस्त फोमिंग एजेंट है ना, इतना सॉफ्ट इतना माइल्ड कि बच्चों की प्रोडक्ट्स में भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। ऐसे क्लासिक प्रोडक्ट्स मैं हमेशा रिकमेंड करूंगा अपने चैनल पे। ये सारे प्रोडक्ट्स और इनकी बेस्ट बाय लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, उस पर क्लिक करके आप परचेस कर सकते हो। जाते जाते कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स देखो, face wash आप चाहे जो यूज करो, face wash करने के बाद आप अपनी स्किन को रगड़ रगड़ के पोछो मत। एक्सेसिव फ्रिक्शन की वजह से स्किन पे माइक्रो इन्फ्लेमेशन यानी कि छोटे छोटे स्क्रैचेस आ जाएंगे, जिसके वजह से स्किन को नुकसान हो जाएगा फायदा होने के बजाय। और दिन में सिर्फ दो बार face wash करो, बार बार नहीं। face wash के बाद अपनी स्किन के ओपन पोर्स को हल्के से क्लोज करने के लिए हमें एक अच्छे कंपनी का एस्ट्रिंजेंट या फिर टोनर इस्तेमाल करना है। बस उसे मेडिकेटेड कॉटन पे हल्के से लगा के अपनी स्किन पे हल्का हल्का टैप करना है। बेस्ट फिनिशिंग टच के लिए अर्बन बोटानिक्स का अल्कोहल फ्री टोनर एकदम जबरदस्त आप यूज कर सकते हो, उसकी भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आपके कोई भी डाउट्स, कोई भी सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप करके मुझे बताइए, मैं उनके जवाब आपको दूंगा। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यू। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए, हो सके तो इस वीडियो को आपके सोशल मीडिया हैंडल्स पे भी शेयर कर दीजिए। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
आपके दवा दारू का इंतजाम कर दिया, आपकी दारू का नहीं दवा का। वो एक आदमी खुश हो गया बड़ा।